नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। तो सामने जो ये आप फूल देख रहे हैं, इसका नाम लिली है और इससे संबंधित मैं दो वीडियो पहले अपलोड कर चुकी हूँ। एक तो इसकी पूरी केयर के बारे में और दूसरा इसकी रीपॉटिंग के बारे में। और जब मैंने रीपॉटिंग का वीडियो शेयर किया था तब आपने देखा होगा कि इसके बहुत सारे बल्ब निकले थे। ये बल्ब से ही प्रोपोगेट होता है और एक गमले में दो तीन साल रहने के बाद वो गमला ठसाठस बल्ब से भर जाता है और प्याज के कंद की तरह बड़े बड़े मोटे पतले छोटे सब साइज के बल्ब निकलते हैं। तो आज हम यही बात करेंगे कि इनके बल्ब को हम अगले साल के लिए सुरक्षित कैसे रखें, क्योंकि जब हम बाज़ार में जाते हैं तो हम, तब हमें ये बल्ब ही मिलते हैं और हम वो बल्ब लाकर घर में लाते हैं और ख़रीद कर लगा देते हैं। साथ ही एक कमेंट आया था कि उनके पौधे में पत्तियां ही पत्तियां हैं हरी और फ्लावरिंग नहीं हुई है। तो मैं आपको ये भी बताऊंगी कि फ्लावरिंग क्यों नहीं होती, इस प्रश्न का उत्तर भी दूंगी और वीडियो के अंत में मैं इनको सुरक्षित अगले साल के लिए रखने के लिए यानी कि प्रिजर्व करने का तरीका भी बताऊंगी। देखिए मेरे एक गमले में से ये इतने सारे बल्ब निकले हैं और इनकी रूट्स देखिए आप। प्रोपोगेट करना क्यों ज़रूरी है, सॉरी रिपॉट करना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि फिर ये गमले को फोड़ देते हैं और फिर इनको पूरी खुराक नहीं मिलती, खाना कम पड़ जाता है। तो गमला हटा के पलट के और इन्हें अलग-अलग करना ज़रूरी होता है। अब आप ये देख लीजिए कि ये मेरा एक गमला है जिसमें कोई फ्लावरिंग नहीं हुई, ठीक आप लोगों की तरह जो आपका प्रश्न था। तो एक कारण तो ये होता है कि जब बल्ब छोटा होता है तब फ्लावरिंग नहीं होती, जब तक मैच्योर बड़ा सा बल्ब ना हो तब तभी फ्लावरिंग होती है। तो आप बाज़ार से अगर बल्ब खरीद रहे हैं तो बड़ा मैच्योर फल बल्ब लें। इसके अलावा ये एक और बात होती है कि देखिए मेरे इस गमले की पत्तियां कितनी हरी भरी हैं। तो हमने इसको साल भर खाद पानी दिया, विंटर में भी खूब दिया और इसने सारी बल्ब ने सारी एनर्जी इन पत्तियों को हरा भरा करने में लगा दी। तो जब हमारी पत्तियां बहुत हरी भरी होती हैं तो फिर फ्लावरिंग कम हो जाती है। इसके लिए करना क्या है कि हमें मार्च से मई तक इसकी जो फ्लावरिंग मिलती है तो हमें सर्दियों में आके इसका पानी बंद कर देना चाहिए।
थोड़ा बहुत कभी डाल दो, एक कोने में गमला ऐसे ही पटक देंगे और आठ दस दिन में थोड़ा सा पानी छिटक देंगे तो ये इसके पत्ते सूख कर पीले मर जाएंगे। आपको लगेगा कि पौधा मर गया, लेकिन कंद नीचे सुरक्षित रहेगा और गर्मी आते ही फूट पड़ेंगी उसमें से कई कलियां। तो हेल्दी हेल्दी फ्लावरिंग के लिए आपको यही करना है कि पौधे को बहुत स्वस्थ नहीं बनाना, उसके पत्ते सूख जाने दें। अब जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि इन बल्ब को अलग करके हम अभी के अभी भी इनको रिपोर्टिंग कर, रिपोर्टिंग कर सकते हैं। और फिर अगर हम साल भर इसको पानी देते रहेंगे, खूब अच्छी पत्तियां हो जाएंगी, तो हो सकता है इसमें कली ना आए। बल्ब अपनी पूरी एनर्जी, पूरी ऊर्जा और पत्तों को हरा भरा करने में रख देगा। तो आप अगर एक बल्ब अभी लगा भी रहे हैं तो आप छोटे बल्ब अगर हैं उन्हें तो आप अभी लगा दीजिए और वो साल भर में ग्रो होके बड़े हो जाएंगे। लेकिन बड़े बल्ब आप अलग कर लीजिए और उन्हें आप चाहें तो अगली साल के लिए सुरक्षित रख लीजिए और फरवरी में आप उन्हें लगा देना, तो मार्च तक वो फ्लावरिंग देने लगेंगे। तब तक के लिए कैसे सुरक्षित रखें ये भी मैं आपको बताऊंगी। लेकिन जो छोटे बल्ब हैं उन्हें भी आप जब आप पॉट में लगा रहे हैं तो उनकी पत्तियों को बहुत हरा भरा रखने की कोशिश न करें। आप चाहें तो बीच बीच में पत्तियों की ट्रिमिंग भी कर दें, मैं तो यही करती हूँ। ट्रिमिंग के बाद फिर नई पत्तियाँ आती हूँ, पत्तियों को बहुत खाद पानी नहीं देते। जब फरवरी में आप इसको अच्छा खाद पानी देंगे और फरवरी में आप देखेंगे कि पत्तियां वैसे ही विंटर में अपने आप ड्राई हो जाती हैं, तो आप उन्हें होने दें। और ये जो ट्रिक है ये सिर्फ एमरालिस लिली के लिए ही नहीं है, कंद वर्गीय जो भी जो भी फ्लावर हैं उन सब पर ये लागू होती है, जो भी बल्ब हैं। ठीक इसी तरह फुटबॉल लिली का भी आता है, रजनीगंधा का भी आता है। अगर हम पूरा पत्ते ही पत्ते लेते रहेंगे तो बल्ब कमज़ोर हो जाएगा, बल्ब थक जाएगा तब तक। अब आप देखिए कि किस तरह रखना है, कुछ नहीं करना। एक तो आप गमला एक कोने में पटक दें। एक तरीका ये कि आपने गमला पलट लिया है तो पूरी तरह बल्ब को ड्राई कर लें, जैसे कि प्याज को कर लेते हैं। पंद्रह से बीस दिन खुले में पड़ा रहने दें, न्यूज़पेपर पर डालकर ही सुखाएं और फिर एक एक बल्ब एक एक न्यूज़पेपर के टुकड़े में रख दें। अगर इसमें मॉइस्चर है तो इसमें फंगस लग सकती है, इसलिए पहले ये आप ध्यान रख लें कि पूरी तरह सुखा लें और जैसे हम प्याज को ड्राई करते हैं ठीक प्याज की तरह ड्राई कर लें। और इसकी जड़ें जो अभी इतनी ज़्यादा हैं सूख के बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी। आपको लगेगा कि जड़ें मर गई, पर नहीं, वो जैसे ही आप लगाएंगे उसको फरवरी में तो वो फिर से जड़ें हरी भरी हो जाएंगी। तो बड़े बड़े बल्ब छांट के अलग कर लें, उन्हें पूरा ड्राई कर लें। कहीं बल्ब कटा फटा हो तो पूरा सुखा लें और अगर आपको लगता है कहीं कटे तो थोड़ा सा फंगिसाइड साफ भी लगा दें। बाकी मैं तो इसको ऐसे ही छोड़ देती हूँ, बहुत हार्डी प्लांट है ये, बिल्कुल ज़्यादा केयर नहीं मांगता। बस इसकी जो पत्तियाँ जब तक हरी हैं तो इन्हें सूख जाने दें, अगर पत्तियाँ हरी हैं तो दिक्कत होगी।
और फिर आप न्यूज़पेपर में लपेट के एक गत्ते के जो खोखा होता है उसमें रख के खुली हवादार टांड वगैरह पे या आपके स्टोर रूम में पूरा बंद करके ना रखें, खुला रख दें ताकि ऑक्सीजन आती जाती रहे। और ये पूरे अगले साल तक ऐसा ही रहेगा, ये कभी मरता नहीं है। और जैसे ही आप अगले सीज़न में इसे लगाएंगे और ये हरा भरा हो जाएगा। तो उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा होगा, ये ट्रिक भी पसंद आई होगी। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और मुझे सब्सक्राइब तो प्लीज़ कर ही लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।